नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, लिफ्ट में आभासी भार। दोस्तों, कक्षा 11 में हम एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक के अकॉर्डिंग गति के नियमों में चल रहे हैं और आज के इस वीडियो में आप देखेंगे लिफ्ट में आभासी भार। पहले तो हम इस आभासी भार को क्लियर करेंगे, फिर हम लिफ्ट में किसी व्यक्ति की या किसी वस्तु की गति का संपूर्ण अध्ययन यहां पर करेंगे। दोस्तों देखिए दोस्तों, आभासी भार यहां पर क्या है कि देखिए दोस्तों, जब कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है, जब कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तो उसकी गति की विपरीत दिशा में एक आभासी बल कार्य करता है, जो कि पिंड के द्रव्यमान तथा निर्देश तंत्र के एक्सेलरेशन के बराबर होता है। दोस्तों एक बार इस मेरी बात को, इस स्टेटमेंट को एक बार फिर से सुन लीजिए कि जब कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तो उस निर्देश तंत्र में रखी वस्तु पर एक आभासी बल कार्य करता है, जिसका मान उस पिंड के द्रव्यमान, उस वस्तु के द्रव्यमान तथा जो निर्देश तंत्र का एक्सेलरेशन है उसके गुणन के बराबर होता है। दोस्तों इसका अर्थ यह हुआ कि निर्देश तंत्र में रखी वस्तु के ऊपर एक, एक अदृश्य बल महसूस होता है जो कि गति की विपरीत दिशा में लगता है, जिसको हम आभासी बल कहते हैं। दोस्तों समझेंगे इसको। जैसे ये हमारे पास में कोई निर्देश तंत्र है, ये वाला कोई निर्देश तंत्र है दोस्तों, ये हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम हमने आपको दिखाया है। यहां पर ये जो निर्देश तंत्र है वो इधर ए जीरो एक्सेलरेशन से गति कर रहा है। निर्देश तंत्र खुद ए जीरो एक्सेलरेशन से गति कर रहा है। निर्देश तंत्र का जो त्वरण है वो है ए जीरो। अब इस निर्देश तंत्र के अंदर कोई वस्तु हमने रख दी है, इस वस्तु का द्रव्यमान है स्मॉल एम। निर्देश तंत्र में रखी वस्तु का द्रव्यमान है स्मॉल एम, और इस स्मॉल एम द्रव्यमान वाली वस्तु के ऊपर निर्देश तंत्र की गति की विपरीत दिशा में एक आभासी बल कार्य करता है, एक बल प्रतीत होता है, इसको हम आभासी बल कहते हैं। इस निर्देश तंत्र की गति हो रही है, देखो दोस्तों एक्सेलरेशन इसको इधर इस डायरेक्शन में दिया जा रहा है, तो इसकी विपरीत दिशा में, एक्सेलरेशन की विपरीत दिशा में एक आभासी बल कार्य करेगा। इस स्थिति में जो आभासी बल होगा, आभासी बल वो हमारे पास में होगा m इंटू ए जीरो। ये दोस्तों एकदम क्लियर कर लेंगे आप लोग कि जब निर्देश तंत्र गति करता है, निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है, यहां पर पिंड गति नहीं कर रहा, पिंड गति कर रहा है तो उसका तो एक्सेलरेशन वेग वो अलग से है, बट यहां पर तो पूरा का पूरा निर्देश तंत्र खुद ही गति कर रहा है। और जब निर्देश तंत्र गति करता है, त्वरित गति करता है, तो निर्देश तंत्र में रखी वस्तु के ऊपर त्वरण की विपरीत दिशा में एक बल प्रतीत होता है जिसको हम आभासी बल कहते हैं, और उस बल का मान पिंड के द्रव्यमान तथा निर्देश तंत्र के एक्सेलरेशन के बराबर होता है दोस्तों। तो यहां पर ये जो निर्देश तंत्र है वो यदि इस डायरेक्शन में गति कर रहा है तो इस पर लगने वाला जो pseudo force होता है, जैसे ये कोई पिंड है तो इस पर लगने वाला जो बल होगा, आभासी बल, वो होगा M A naught M A zero, जो कि इसके एक्सेलरेशन की विपरीत दिशा में होता है दोस्तों। यहां पर हम किसी लिफ्ट के अंदर कोई व्यक्ति है या कोई वस्तु है उस पर लगने वाला आभासी बल की बात करेंगे और वो आभासी बल किसके तुल्य होगा उसकी हम यहां पर चर्चा करेंगे दोस्तों। सर्वप्रथम हम बात करते हैं हमारा जो द्रव्यमान है, भार है, उसका मापन करने वाला जो उपकरण होता है वो होता है तुला। जैसे इलेक्ट्रॉनिक तुला है और इलेक्ट्रॉनिक तुला तुले पर यदि कोई व्यक्ति खड़ा होता है, जैसे ये कोई इलेक्ट्रॉनिक तुला है और इस इलेक्ट्रॉनिक तुले पर जैसे ये कोई व्यक्ति यहां पर खड़ा है दोस्तों, तो इस इलेक्ट्रॉनिक तुले द्वारा जो मापा गया भार होता है वो किसके तुल्य होता है, एक बार समझाता हूं मैं आप लोगों को। जैसे इस व्यक्ति का जो द्रव्यमान है वो है m, तो mg इस पर भार लगेगा नीचे की ओर, ये इसका भार है नीचे की ओर होता है, और इस तुले द्वारा, तुले के द्वारा ऊपर की ओर प्रतिक्रिया बल काम करेगा आर। ये आर यहां पर दोस्तों प्रतिक्रिया बल है जो कि ऊपर की ओर होता है। तो इस संपर्क तल द्वारा इस वस्तु के ऊपर जो बल लगाया जाता है, प्रतिक्रिया बल लगाया जाता है, यही इसका आभासी भार होता है दोस्तों। वही क्या होगा इसका आभासी भार। अब यदि इस व्यक्ति को हम लिफ्ट में खड़ा कर दें तो लिफ्ट में जब व्यक्ति खड़ा होगा तो फर्श पर खड़ा होगा, और फर्श पर, फर्श के द्वारा इस व्यक्ति पर लगने वाला जो बल होगा, प्रतिक्रिया बल होगा, उसी को ही हम आभासी बल कहेंगे दोस्तों। एक बार इसको फिर से समझेंगे क्या है दोस्तों। जब ये तुला स्थिर अवस्था में होता है, ये तुला स्थिर अवस्था में है, तो ये व्यक्ति का जो आभासी भार होता है वो वास्तविक भार के बराबर होता है। यहां पर तुला स्थिर अवस्था में तो ऊपर की ओर लगने वाला बल आर नीचे की ओर लगने वाला बल बराबर होता है। इसका मतलब है व्यक्ति का ये वास्तविक भार होता है और यह है प्रतिक्रिया बल जिसे हम आभासी भार कह रहे हैं। तो इस स्थिति में आभासी भार बराबर होता है वास्तविक भार के, बराबर होगा दोस्तों वास्तविक भार के, दोनों बराबर होंगे दोस्तों। देखिए यहां पर और क्या समझ सकते हैं, जैसे आपके पास में कोई त्वरित निर्देश तंत्र है, हम अपने दैनिक जीवन के अंदर जो त्वरित निर्देश तंत्र है उसमें से एक एग्जाम्पल इस वीडियो में देखेंगे, लिफ्ट। लिफ्ट जब त्वरित गति करती है तो उसमें जो हमारे को, हमारे शरीर पर, हमारे बॉडी पर जो प्रतिक्रिया बल लगेगा वही आभासी भार होगा। अपने व्यवहारिक जीवन में आपने झूला झूलते समय भी देखा होगा, जब झूला ऊपर की ओर जाता है तो हमें थोड़ा सा वेट बढ़ा हुआ महसूस होता है, और जब झूला ऊपर से नीचे की ओर आ रहा होता है तब हमें अपना वेट बहुत कम प्रतीत होता है और डरावनी सिचुएशन वहां पर क्रिएट होती है दोस्तों, जब झूला ऊपर से नीचे की ओर आता है तो। जब झूला ऊपर से नीचे की ओर, जैसे हम किसी घूमने वाले झूले की जैसे आप इस तरीके से घूम रहे हैं और यहां से ये मेले में लगने वाला झूला है दोस्तों, दिख रहा होगा आप लोगों को। अब इसमें यहां पर बैठकर आप लोग इसमें झूल रहे हैं। यदि ये इस तरीके से चक्कर लगाता है तो जब ये ऊपर से यहां पर आप होते हैं तब कोई ज्यादा डरावनी सिचुएशन नहीं होती, लेकिन ये जब ऊपर से नीचे की ओर आता है तब इसमें आपका जो वेट है वो कम प्रतीत होता है, थोड़ा डरावनी सिचुएशन महसूस होती है। और उसी तरीके से दोलन गति करने वाला जो झूला होता है उसमें भी जब ऊपर से नीचे की ओर आ रहे होते हैं तो हमारा जो वेट है, वजन है, वो कम महसूस होता है, भार कम महसूस होता है, आभासी भार कम हो जाता है। तत्पश्चात हमें थोड़ा सा डर वा, डर वाली सिचुएशन महसूस होती है, डर वाली सिचुएशन प्रतीत होती है दोस्तों। अब मैं आपको फिर से यहां पर तुले की ओर ले आता हूं। तुला स्थिर अवस्था में जो हमारा भार मापता है वो वास्तविक भार होता है। तुले के द्वारा इस व्यक्ति पर जो प्रतिक्रिया बल लगता है वही जो बल होता है उसको हम आभासी बल कहते हैं। जो भी प्रतिक्रिया बल लगेगा उसी को ही हम आभासी बल कहेंगे दोस्तों। ये एकदम क्लियर कर लीजिए कि संपर्क सतह के द्वारा पिंड पर, वस्तु पर, व्यक्ति पर लगने वाला जो प्रतिक्रिया बल होता है वो आभासी बल के तुल्य होता है। और आभासी बल कम कब काम करेगा? जब निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तब आभासी बल काम करता है दोस्तों। तो यहां देखिए दोस्तों, जो आभासी बल है उसका मान किस प्रकार से होता है वो हमने आप लोगों के सामने रख दिया है कि जब कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तो निर्देश तंत्र में रखी वस्तु पर त्वरण की विपरीत दिशा में एक बल प्रतीत होता है जिसे आभासी बल कहा जाता है। जब निर्देश तंत्र त्वरित गति करेगा तो उस त्वरण की विपरीत दिशा में निर्देश तंत्र में रखे पिंड पर आभासी बल कार्य करेगा। और यदि निर्देश तंत्र का एक्सेलरेशन ए जीरो है तो आभासी बल होगा एम ए जीरो। ये जो एम है वो उस निर्देश तंत्र में रखी वस्तु का द्रव्यमान है। अब उस वस्तु के ऊपर जो निर्देश आभासी बल होगा वो किसके तुल्य होगा? जब हम आगे अध्ययन करेंगे, लिफ्ट के बारे में अध्ययन करेंगे, तो लिफ्ट या गतिशील निर्देश तंत्र में वस्तु पर संपर्क सतह के द्वारा जो भी प्रतिक्रिया बल लगेगा वो आभासी बल के तुल्य होगा। यहां पर भी देखिए दोस्तों, ये जो तुला है इसके द्वारा जो प्रतिक्रिया बल लगा वही आभासी बल के बराबर है। भार का मतलब दोस्तों यहां पर बल ही है, तो आभासी भार वास्तविक भार के बराबर है। तो जो भी प्रतिक्रिया बल काम करता है वो आभासी भार के बराबर होगा। हम यहां पर अलग-अलग सिचुएशंस लेकर लिफ्ट में किसी व्यक्ति की गति, किसी वस्तु की गति का यहां पर अच्छे से अध्ययन करने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों अब हम लिफ्ट की गति की विभिन्न स्थितियों के बारे में यहां पर चर्चा करेंगे। एक बात एकदम क्लियर कर लीजिए कि लिफ्ट में स्थित व्यक्ति या वस्तु पर लगने वाला प्रतिक्रिया बल ही उस वस्तु का आभासी भार होता है। तो यहां पर हम लिफ्ट में मौजूद व्यक्ति पर लगने वाले प्रतिक्रिया बल को फाइंड आउट करेंगे और वही उसका आभासी भार हो जाएगा। आज का हमारा जो वीडियो है इसमें हम लिफ्ट में स्थित वस्तु या व्यक्ति पर लगने वाले आभासी भार को ज्ञात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इसमें हमने फर्स्ट जो कंडीशन ली है वो है जब लिफ्ट स्थिर अवस्था में हो, स्टेटिक पोजीशन में है, लिफ्ट स्थिर अवस्था में है, इसका वेग जीरो है, ये लिफ्ट का वेग है। तो लिफ्ट का वेग यदि जीरो है तो उसका एक्सेलरेशन भी जीरो हो जाएगा। इस व्यक्ति के ऊपर एम जी तो नीचे की ओर काम करेगा और आर उसका जो प्रतिक्रिया बल है वो ऊपर की ओर काम करेगा। ये यहां पर ये जो एम है वो इस व्यक्ति का द्रव्यमान है, व्यक्ति का द्रव्यमान है दोस्तों। तो देखिए यहां पर क्या आ जाएगा कि ऊपर की ओर बल लगने वाला बल तो है आर, नीचे की ओर लगने वाला बल है एम जी, और इस पूरी लिफ्ट का जो एक्सेलरेशन है वो है ए। तो इस पूरी लिफ्ट के ऊपर लगने वाला बल होगा एम इंटू ए, जो कि जीरो हो जाएगा, लिफ्ट पर लगने वाला कुल बल। तो लिफ्ट पर लगने वाला जो कुल बल है वो देखो आर तो ऊपर की ओर और एम जी नीचे की ओर, तो आर माइनस एम जी बराबर क्या आ जाएगा जीरो, क्योंकि इसके ऊपर टोटल जो बल काम कर रहा है वो जीरो काम कर रहा है, तो R minus M G zero आ गया।
एक बार इसको फिर से क्लियर कर लीजिए, आर की डायरेक्शन ऊपर की ओर, mg की डायरेक्शन नीचे की ओर, तो R minus M G equal to zero, it means ये टोटल बल है। तो आर बराबर आपके पास में क्या निकल कर आ रहा है, ये बराबर के दूसरी तरफ चला जाएगा, आर बराबर mg, और ये जो आर होता है वही होता है आभासी भार, और ये आभासी भार होता है वो व्यक्ति के वास्तविक भार के बराबर होता है। जितना व्यक्ति का द्रव्यमान होता है या भार होता है व्यक्ति को उतना ही द्रव्यमान महसूस, उतना ही भार महसूस होता है दोस्तों। फिर अगली कंडीशन की ओर चलते हैं हम। दूसरी जो स्थिति है कि जब लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे की ओर गति करे, जब लिफ्ट की वेलोसिटी एक समान हो, चाहे वो ऊपर जा रही हो या नीचे जा रही हो, तो ऊपर भी जा सकती है लिफ्ट या नीचे भी जा सकती है। इसका मतलब है वेग नियत है, और जब वेग दोस्तों नियत होता है तो उसका एक्सेलरेशन जीरो होता है। एक्सेलरेशन बराबर होता है dv by D T, dv by D T। यदि वेग नियत है तो a बराबर जीरो आ जाएगा। A बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, जीरो। तो यहां पर जो एक्सेलरेशन है वो हमारे पास में होगा शून्य, जो एक्सेलरेशन है, त्वरण है, वो शून्य होगा, जीरो होगा। तो इस लिफ्ट का जो एक्सेलरेशन है वो जीरो है। तो यहां पर आप देखेंगे कि लिफ्ट पर कुल बल, लिफ्ट पर जो टोटल बल है वो कितना लग रहा है वो यहां पर हम देखेंगे। लिफ्ट पर कुल बल, लिफ्ट पर जो कुल बल है वो हमारे पास में क्या निकल कर आएगा। देखिए दोस्तों, आर ऊपर की ओर, mg नीचे की ओर, और टोटल इसके ऊपर बल लग रहा है जीरो। तो R minus M G बराबर फिर से कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, शून्य आ रहा है। तो इधर क्या आ जाएगा, R बराबर, R बराबर आ जाएगा दोस्तों mg। ये जो R होता है वही होता है आभासी बल, आभासी बल। और आभासी बल या आभासी जो भार होता है वो हमारे पास में क्या आ जाएगा, ये व्यक्ति के वास्तविक भार के बराबर है, वास्तविक बल के बराबर है। इसका मतलब हो गया कि व्यक्ति का जितना भार होता है उसको उतना ही महसूस होता है। हमने दो सिचुएशन पढ़ी, दोनों ही सिचुएशन में व्यक्ति को उतना ही भार महसूस होगा जितना कि उसका वास्तविक भार होता है। दोनों ही सिचुएशन में जो लिफ्ट है वो त्वरित गति नहीं कर रही, त्वरण रहित है। यहां पर भी एक्सेलरेशन जीरो है, यहां पर भी एक्सेलरेशन जीरो है। और हमने आपको प्रारंभ में ही बता दिया था कि जब कोई निर्देश तंत्र त्वरित गति करता है तभी आभासी बल काम करेगा। तो यहां पर जो लिफ्ट है वो निर्देश तंत्र के रूप में काम कर रहा है, लिफ्ट त्वरित गति नहीं कर रही, it means यहां पर जो आभासी भार होता है वो वास्तविक भार के बराबर ही होता है दोस्तों। तो आभासी भार वास्तविक भार के बराबर होगा, इस पर कोई अतिरिक्त भार में कमी या वृद्धि महसूस नहीं होती है।
अब यहां पर हमारे पास में तीसरी जो सिचुएशन है वो समझिए दोस्तों कि जब लिफ्ट एक समान त्वरण से ऊपर की ओर गति कर रही हो। अब की बार जो लिफ्ट है उसका जो एक्सेलरेशन है वो है ऊपर की ओर, ए एक्सेलरेशन से वो जा रही है। जो लिफ्ट है उसका एक्सेलरेशन है दोस्तों ए और उसकी डायरेक्शन है ऊपर की ओर। अब तो व्यक्ति जो वेग है वो भी ऊपर की ओर ही होगा। अब इस व्यक्ति पर लगने वाले दोनों बलों की चर्चा करते हैं। एक तो आर जो कि ऊपर की ओर ही लगेगा, mg जो कि नीचे की ओर ही काम करने वाला है। तो यहां पर इस व्यक्ति पर कुल बल कितना लग रहा है, उसके लिफ्ट में व्यक्ति पर कुल बल, लिफ्ट में व्यक्ति या वस्तु पर कुल बल, तो कुल जो बल है दोस्तों आर ऊपर की ओर लग रहा है, आर ऊपर की ओर लग रहा है, एक्सेलरेशन ऊपर की ओर है, इसलिए बड़ी जो वैल्यू है ऊपर वाली वैल्यू को हमने पहले लिखा माइनस में mg, नीचे वाली वैल्यू को हमने माइनस में लगाकर mg put कर दिया, और इसका जो एक्सेलरेशन होता है वो है a। तो इस पर लगने वाला, इस व्यक्ति पर लगने वाला जो टोटल बल है वो आ जाएगा एम ए, एम ए आ जाएगा दोस्तों। तो यहां से जो प्रतिक्रिया बल है वो कितना आ जाएगा आपके पास में, आर बराबर आपके पास में आ गया है एम ए प्लस में एम जी, और यहां से एम यदि आप कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस में जी, ये आ गया आपके पास में आभासी भार। तो जो आभासी भार होता है दोस्तों वो आपके पास में कितना आएगा, M A plus G, A plus G. M G होता तो उसके वास्तविक भार के बराबर होता, यहां पर वास्तविक भार में एम ए अतिरिक्त और जुड़ा हुआ है। देखिए दोस्तों, यदि तो यहां पर जो आभासी भार है वह इसमें बैठे व्यक्ति को महसूस होने वाला जो भार है दोस्तों वो है एम ए प्लस जी। तो इसको जो भार है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ प्रतीत होगा, थोड़ा सा ज्यादा महसूस होता है दोस्तों इस सिचुएशन के अंदर। जो अगली सिचुएशन है वो है जब लिफ्ट गुरुत्वीय त्वरण से ऊपर की ओर गति कर रही हो। यहां पर जो एक्सेलरेशन है अब की बार लिफ्ट का वो है ए बराबर जी, और जो वेग है वो अब की बार भी ऊपर की ओर है, प्रतिक्रिया बल आर ऊपर की ओर लग रहा है, एम जी नीचे की ओर लग रहा है। अब देखिए दोस्तों, यहां से आप समझेंगे लिफ्ट में व्यक्ति पर कुल बल कितना काम कर रहा है। लिफ्ट में व्यक्ति पर कुल बल, लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर कुल जो बल होगा, कुल जो बल है दोस्तों वो कितना आएगा आपके पास में, आर ऊपर की ओर, एम जी नीचे की ओर और बराबर में भी एम जी, क्योंकि ये जी त्वरण से ही गति कर रही है, तो इसका जो टोटल एक्सेलरेशन है वो ए है, तो एम इंटू ए, ए के स्थान पर जी आ जाएगा तो एम जी, और यहां पर आर बराबर आ गया है एम जी प्लस में एम जी, it means हो गया आर बराबर आ गया है टू एम जी, और आर ही यहां पर आभासी भार होता है दोस्तों, आभासी भार, तो आभासी भार यहां पर आपके पास में निकल कर आ गया है टू एम जी। इस स्थिति में भी जो भार है वो पहले की तुलना में दुगुना महसूस होगा, बढ़ा हुआ महसूस होता है। अगली जो कंडीशंस है वो क्या है दोस्तों, जब लिफ्ट, यहां पर हमने प्रारंभ की दो कंडीशन में देखा कि जब लिफ्ट त्वरित गति नहीं करती है तो व्यक्ति को अपना जो आभासी भार या भार है वो वास्तविक भार के बराबर ही महसूस होता है, और जब एक्सेलरेशन ऊपर की ओर होता है तो व्यक्ति को अपना भार बढ़ा हुआ प्रतीत होता है दोस्तों। अब अगली सिचुएशंस यहां पर देखेंगे दोस्तों। अब लिफ्ट की गति की कुछ कंडीशंस यहां पर हम और देखने वाले हैं। जो पांचवी कंडीशन है, ई पार्ट है इसका, कि जब लिफ्ट ए त्वरण से नीचे की ओर गतिशील हो, अब की बार जो लिफ्ट है वो ऊपर से नीचे की ओर ए त्वरण से गति कर रही है, और इस सिचुएशन में आभासी भार कितना होगा व्यक्ति का। तो देखिए दोस्तों, यहां पर पहले समझेंगे कि जो व्यक्ति है उसका जो वेग है वो नियत नहीं है, परिवर्ती है, नीचे की ओर है। एक्सेलरेशन है वो भी नीचे की ओर ही है, ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर आ रही है लिफ्ट। इस व्यक्ति पर गुरुत्वीय बल नीचे की ओर mg काम करेगा, प्रतिक्रिया बल आर ऊपर की ओर काम करने वाला है। यहां पर यहां पर देखिए दोस्तों कि लिफ्ट में जो व्यक्ति है उसके ऊपर टोटल कितना बल लगेगा। लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर लगने वाला कुल बल, लगने वाला कुल बल, तो यहां पर आप समझेंगे कुल बल। दोस्तों इसको समझ लेंगे, ये जो लिफ्ट है वो ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर जा रही है, इसका मतलब है कि ये जो दोनों बल हैं उनका परिणामी बल होगा वो नीचे की ओर लगेगा। इसका मतलब अब की बार mg बड़ा आर छोटा, तो जो mg है उसमें से अब हम आर घटाएंगे तो mg माइनस आर बराबर होगा m इंटू ए। हमारे को आर की वैल्यू चाहिए दोस्तों, तो आर बराबर क्या आ जाएगा यहां से हमारे पास में देखिए इसको मैं इस तरीके से बराबर के उस तरफ ले जाऊं तो ये तो हो जाएगा प्लस में आर, इसको बराबर के इस तरफ ले आएंगे तो एम जी माइनस में एम ए, जिसको हम एम यहां से कॉमन ले लेंगे, जी माइनस ए रह जाएगा। It means यहां पर क्या आया है दोस्तों समझेंगे, ये है आभासी भार कैपिटल आर, आभासी भार यहां पर क्या हो जाएगा एम जी, एम जी तो वास्तविक भार होता है, उसमें से एम ए घट रहा है, एम ए घट रहा है, इसका मतलब है कि जो आभासी भार होता है वो वास्तविक भार से कम होगा। आभासी भार, आभासी भार है वो वास्तविक भार से कम होगा दोस्तों। यहां पर जो व्यक्ति है उसको अपना भार कम प्रतीत होगा इस वाली सिचुएशन में, इस वाली सिचुएशन में व्यक्ति को अपना जो भार है वो कम प्रतीत होता है। ये हमने सूत्र से, फॉर्मूले से आप लोगों के सामने रख दिया है। अगली जो कंडीशन है वो क्या है कि जब लिफ्ट स्वतंत्रता पूर्वक नीचे की ओर गतिशील हो, यहां पर जो लिफ्ट है वो नीचे की ओर गिर रही है, स्वतंत्रता पूर्वक गिर, गिर रही है, इसका मतलब जो उसका एक्सेलरेशन है वो नीचे की ओर है, जी के बराबर है, वेग भी परिवर्ती है, नीचे की ओर है। एक बार फिर से समझ लीजिए, लिफ्ट की यदि ऐसा भी वो आ सकता है कंडीशन की जो डोरी होती है वो काट दी जाए तो लिफ्ट स्वतंत्रता पूर्वक गिरेगी, उसका जो एक्सेलरेशन होगा वो गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होगा। तो यहां पर जो एक्सेलरेशन है वो गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होगा और नीचे की ओर है दोस्तों। तो इस व्यक्ति पर लगने वाला बल एम जी, गुरुत्वीय बल नीचे की ओर, प्रतिक्रिया बल आर ऊपर की ओर। तो लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर लगने वाला कुल बल कितना हो जाएगा? लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर लगने वाला, लगने वाला कुल बल, कुल बल क्या आएगा दोस्तों? देखिए यहां पर जो लिफ्ट है वो अक्सर ए एक्सेलरेशन मतलब जी एक्सेलरेशन से नीचे की ओर गतिशील है। It means यहां पर जो लगने वाला परिणामी बल है वो नीचे की ओर प्रभावी है। तो ये वाला बल बड़ा, ये वाला बल छोटा, तो एम जी में से हम आर घटा देंगे, बराबर में इस व्यक्ति का जो द्रव्यमान है वो एम, एक्सेलरेशन है वो जी के बराबर। ये यहां से इधर बराबर के दूसरी तरफ आ जाएगा तो आर प्लस में हो जाएगा, इस एम जी को बराबर के इस तरफ ले आएंगे तो एम जी पहले से ही पड़ा था, ये इधर आएगा तो माइनस में एम जी, तो ये जीरो आ गया दोस्तों। तो आर की वैल्यू है वो जीरो आ गई है, शून्य आ गई है। तो इसका मतलब है कि प्रतिक्रिया बल, जो प्रतिक्रिया बल है जिसे हम आभासी बल भी कह रहे हैं, यहां पर आभासी भार के बराबर होता है, शून्य प्राप्त हुआ है।
शून्य प्राप्त हुआ है। इसका मतलब है कि ये भारहीनता की स्थिति प्राप्त हो गई है, भार उसको महसूस ही नहीं होता। जब लिफ्ट स्वतंत्रता पूर्वक गिरती है तो जो उसमें बैठा व्यक्ति है उसको अपना जो भार है वो शून्य महसूस होगा। उस व्यक्ति को ऐसे लगेगा कि जैसे मेरा भार है ही नहीं, इस तरीके से महसूस होता है, प्रतीत होता है। आपने भी देखा होगा दोस्तों, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो हमें अपना वजन बढ़ा हुआ महसूस होता है और जब लिफ्ट नीचे की ओर आती है तो अपना वजन घटा हुआ महसूस होता है। लेकिन यदि लिफ्ट की रस्सी काट दी जाएगी तो लिफ्ट में मौजूद व्यक्ति या हमें जो अपना भार है वो शून्य प्रतीत होगा दोस्तों, ये वाली सिचुएशन होगी। तो जो भारहीनता की स्थिति कहते हैं इसको, जब प्रतिक्रिया बल शून्य हो जाए, जिसे हम कह रहे हैं आभासी भार शून्य हो जाए, तो भारहीनता की स्थिति प्राप्त होती है। व्यक्ति को जो अपना जो भार है वो शून्य प्रतीत होता है। अगली जो कंडीशन है क्या है दोस्तों, अब की बार भी लिफ्ट है वो ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर ही गतिशील है, बट जो एक्सेलरेशन है वो गुरुत्वीय त्वरण से ज्यादा है। गुरुत्वीय त्वरण से यदि ज्यादा हो तब क्या होगा? अब की बार जो लिफ्ट है वो भी ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर गतिशील है, बट एक्सेलरेशन है वो जी से ज्यादा है। यहां पर जो व्यक्ति का वेग है, मतलब व्यक्ति लिफ्ट में है, लिफ्ट we वेग से नीचे की ओर गतिशील है, we fix नहीं है क्योंकि एक्सेलरेशन है यहां पर, तो वी का मान भी परिवर्ती है, नीचे की ओर है। इस व्यक्ति के ऊपर नीचे की ओर तो काम करेगा mg, ऊपर की ओर काम करेगा आर। ये तो हर सिचुएशन में हमने दिखाया है दोस्तों। यहां पर ये एक चीज क्लियर कर लेंगे कि ए का मान बड़ा है जी से, तब क्या होगा? तो लिफ्ट में मौजूद, लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर कुल बल कितना लगेगा? लिफ्ट में स्थित व्यक्ति पर, व्यक्ति पर कुल बल, जो कुल बल है, देखिए दोस्तों परिणामी जो बल है वो नीचे की ओर लग रहा है, तो मैं एम जी में से क्या घटा दूं, आर, जो कि किसके बराबर होगा, एम इंटू ए के। हमारे को वैल्यू चाहिए किसकी, आर की चाहिए। आर बराबर क्या आ जाएगा, इसको बराबर के दूसरी तरफ ले जाइए, इसको बराबर के इस तरफ ले आइए, तो एम जी माइनस में आ गया हमारे पास में एम ए, और यहां से एम यदि आप कॉमन ले लेंगे तो जी माइनस ए, और हमने यहां पर कंडीशन रखी है कि ए बड़ा है जी से, ए बड़ा है जी से, तो आर का जो मान आएगा दोस्तों, या हम कह सकते हैं कि आभासी भार, आभासी जो भार है वो कितना आ रहा है आपके पास में, एम जी माइनस ए। इस ए की जो वैल्यू है वो इस जी से बड़ी है, इसका मतलब इसका मान आएगा माइनस में, जो आभासी भार है वो ऋणात्मक प्राप्त होता है। और इस सिचुएशन में जो व्यक्ति है वो धरातल से ऊपर उठकर लिफ्ट की छत से जाकर चिपक जाएगा। व्यक्ति है वो इस लिफ्ट की छत से जाकर चिपक जाता है। जब लिफ्ट का जो एक्सेलरेशन है वो गुरुत्वीय त्वरण से ज्यादा होता है तब जो व्यक्ति है उसका जो आभासी भार होता है वो ऋणात्मक होता है और ये जो व्यक्ति है वो लिफ्ट से जाकर छत से जाकर चिपक जाता है दोस्तों। तो ये वाली सिचुएशन तो इस सिचुएशन के अंदर जो व्यक्ति है वो इस फर्श से उठकर लिफ्ट की छत से जाकर चिपक जाएगा और ये वाली सिचुएशन में जो गुरुत्वीय त्वरण है वो कम होगा, लिफ्ट का त्वरण है वो ज्यादा होगा। इस वीडियो में आपने लिफ्ट में स्थित व्यक्ति की विभिन्न स्थितियां देखी और उन स्थितियों के अंदर जो आभासी बल है उसकी वैल्यू आपने देखी। इस वीडियो में आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।